नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे LUPI HCG 5000 injection के बारे में। इसके फ़ायदे जानेंगे, नुकसान जानेंगे और इस्तेमाल करने का तरीका जानेंगे और कितने इंजेक्शन ये लगाए जाते हैं ये भी इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna Doctor Raj को कीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे भी ऑल पे टच करना ना भूलेगा। तो दोस्तों, LUPI HCG 5000 injection आता है लुपिन कंपनी का और इसका एम आर पी है चार सौ अट्ठाईस रुपये। तो ये मेरे पास पुराना बॉक्स पड़ा था तो मैंने इसका वीडियो बना दिया है, अब इसका प्राइस बढ़ गया होगा, ठीक है। तो इसमें जो सॉल्ट है वो है chorionic gonadotropin injection 5000 IU, ठीक है। और कुछ इस प्रकार से ये इंजेक्शन आता है। तो मेरे पास जो है वो यूज्ड है, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, ये इंजेक्शन एक तरह का हार्मोन होता है और इसका मेन काम होता है महिलाओं के अंडाशय में जो अंडा बनता है प्रेगनेंसी के टाइम पे, तो उस अंडे को ये सामान्य रूप से विकसित करता है, उसको मतलब बनने में मदद करता है अंडे को, ठीक है। कई महिलाओं को क्या होता है कि अंडा अच्छे तरीके से नहीं बन पाता है और प्रेगनेंसी सही से नहीं हो पाती है, तो ये इंजेक्शन सेफ प्रेगनेंसी को करने के लिए किया जाता है ताकि अंडा ख़राब ना हो या मिसकैरेज ना हो, यानी कि गर्भपात ना हो। तो उस चीज़ को रोकने के लिए इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। और जब किसी महिला महिला को गर्भ नहीं ठहरता है, मतलब प्रेगनेंसी नहीं कर पाती हैं, तो उस कंडीशन में भी जो है डॉक्टर्स जो है इस इंजेक्शन को बताते हैं लगाने को। और जिन महिलाओं को बार बार मिसकैरेज होता है, यानी कि उनको बार बार बच्चा ख़राब हो जाता है, गिर जाता है, कई महिलाओं को तीन चार महीने में ही गिर जाता है और दो महीने में भी गिर जाता है, तो उस कंडीशन में भी इस इसी इंजेक्शन को जो है लगाया जाता है। इसका उपयोग जो बांझपन से गुजर रही हैं महिलाएं, उनको भी इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। और इसका उपयोग पुरुषों में भी किया जाता है। पुरुषों में अगर टेस्टोस्टेरोन की मात्रा कम है तो उसको ये बढ़ाता है, और अगर शुक्राणुओं की कमी है पुरुषों को तो इसका जो है इंजेक्शन को इस्तेमाल किया जाता है, उनको भी इंजेक्शन लगाया जाता है। ज़्यादातर इस इंजेक्शन को महिलाओं में इस्तेमाल किया जाता है। जो मैंने प्रॉब्लम बताई है अभी कि अंडा कई बार अंडाशय में नहीं बन पाता है ठीक प्रकार से, सही ढंग से विकसित नहीं हो पाता है, ख़राब हो जाता है बार बार, तो उस जब फिर प्रेगनेंसी भी नहीं होगी, अगर अंडा नहीं सही बनेगा तो प्रेगनेंसी नहीं बनेगी, ठीक है। तो उस कंडीशन में इस इंजेक्शन को लगाया जाता है।
इसकी जो डोज़ है वो एक हफ़्ते में एक इंजेक्शन भी लगाया जाता है। कई डॉक्टर बताते हैं एक हफ़्ते में एक इंजेक्शन भी बताते हैं, दस दिन बाद भी बताते हैं, या एक दिन एक हफ़्ते में, हाँ एक एक हफ़्ते में या फिर पंद्रह दिन के बाद भी बताते हैं, एक महीने के बाद भी बताते हैं, और हो सकता है कि वो सातवें आठवें महीने तक भी बताते रहें आपको। तो वो चेक करके बताएंगे आपको। इस वीडियो में आपको, हम आपको क्लियर नहीं बता सकते हैं कि आपने इतने इंजेक्शन ही लग, लगते हैं ये और इतने दिनों के गैप के बाद लगते हैं। तो वो जो डॉक्टर है आपको चेक करके ही बताएंगे कि आप आपको इतने इंजेक्शन लगने हैं ये और इतना मतलब दिन छोड़ के लगने होते हैं, जैसे कि दस दिन छोड़ के लगना है या फिर पंद्रह दिन छोड़ के। तो वो आपके चेक करके आपको देखेंगे कि कितनी ज़्यादा इन्फेक्शन है, मतलब कि कितने ज़्यादा इनको ज़रूरत है इस इंजेक्शन की, ठीक है। तो ये थी इसकी डोज़ के बारे में जानकारी। और इस इंजेक्शन को सिर्फ I am और एस सी यूज़ किया जाता है, यानी कि इसे मांस में ही लगाया जाता है, कूल्हे पे या फिर बाँह में, या फिर इसे मांस में ही इस्तेमाल किया जाता है, आईवी नहीं लगाया जाता है, मतलब यानी कि नस में इस इंजेक्शन को नहीं लगाया जाता है। तो इस इंजेक्शन के साइड इफ़ेक्ट भी कुछ देखे गए हैं कि इसको लगाने से कई बार महिलाओं को कमर में दर्द हो जाता है, पेट में दर्द हो जाता है, सिर में दर्द हो जाता है, खुजली हो जाती है, मतली, उल्टी, घबराहट, ये सब इससे साइड इफ़ेक्ट होने लगते हैं किसी किसी महिलाओं को। तो अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं कि हमें इसको लगवाने से ये प्रॉब्लम होती है, तो आपको और भी मेडिसिन देंगे साथ में। तो इस इंजेक्शन को अकेला नहीं इस्तेमाल किया जाता है, इसके साथ और भी मेडिसिन होती है, तो वो आपको डॉक्टर देंगे। आप डॉक्टर से चेक कराइए, फिर वो आपको इस इंजेक्शन के बारे में बताएंगे कि आपको इस इंजेक्शन की ज़रूरत है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। धन्यवाद।